अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Students Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे PSY 405 के लेसन नंबर 9 को, तो आइए स्टार्ट करते हैं। अल्फ्रेड एडलर ने इंडिविजुअल साइकोलॉजी पेश की थी, इसके बारे में देखते हैं। इनकी बायोग्राफी जो है अल्फ्रेड एडलर की, इसको देखते हैं पहले। जो भी ये पैराग्राफ के अंदर एमसीक्यूज़ के हवाले से इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो वो मैंने मेंशन कर दिए हैं, हाईलाइट कर दिए हैं। बाकी उसके अलावा जो इनकी इसके अंदर जो कहानी लिखी हुई है उसे सादा अल्फाज में देख लेते हैं। एडलर का जो बड़ा भाई था ना, वो एक एथलीट था, एथलेटिक लिहाज से बहुत अच्छा था, फैमिली का एक मॉडल था फैमिली के लिए। जो एडलर था वो ख़ुद को बहुत अगली और छोटा समझता था, इसलिए वो Games में भी हिस्सा नहीं लेता था। जब वो पाँच साल का था तो उसको नमूनिया हो गया। डॉक्टर्स ने कहा कि आप अपने बेटे को खो चुके हैं। जब उसने ये बात सुनी ना कि डॉक्टर की, तो उसने कहा कि अगर मैं ठीक होता हूँ और मैं फिर ना मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनूंगा। जब फ्रायड जो था ना, उस टाइम फ्रायड का काम चल रहा था, फ्रायड अरूज पर था उस टाइम। एडलर ने जब फ्रायड की स्टडी की ना, फ्रायड के बारे में उसकी बुक पढ़ी उसने, तो उसने उसे ख़त लिखा, उससे बहुत इम्प्रेस हुआ। फ्रायड ने उसे अपने पास बुला लिया और साइको एनालिटिक सोसाइटी का उसे हेड बना दिया। आपने पिछले से पिछले लेसन में पढ़ा होगा ना, जिसके अंदर उसने ए, क्या कहते हैं, यंग को उतार दिया था, उससे नाराज़ होकर उस हेड से उसे डिपार्ट साइको एनालिटिक सोसाइटी के हेड से उतार दिया था, तो इसे सोसाइटी का हेड बना दिया, प्रिंसिपल बना दिया उसे। तो लेकिन जब इसने कुछ अर्सा एडलर ने फ्रायड के साथ काम किया ना, उसने ऑब्जर्व किया ये फ्रायड जो है ना ये ठीक नहीं है, बहुत अग्रेसिव है और इसको इसकी थ्योरी भी कुछ ठीक नहीं लगी, तो इसने इसको छोड़ दिया और एक अलग से अपनी थ्योरी पेश की इंडिविजुअलिज्म के रिलेटेड। तो आइए इसी की थ्योरी को हम पढ़ते हैं। इंडिविजुअल साइकोलॉजी, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन है। The term individual psychology refers to the fact that individuals are unique. मतलब ये कि तमाम इंडिविजुअल्स जो हैं वो यूनिक हैं, वो एक दूसरे के साथ अमन के साथ रहना चाहते हैं और मतलब कि वो सिर्फ सेल्फ मोटिव से कंसर्न नहीं है। हर बंदे को अपनी अपनी नहीं पड़ी, कोई बंदा अपने लिए नहीं जी रहा, हर बंदा, लोग जो हैं वो एक दूसरे के लिए जी रहे हैं, एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आगे organs of inferiority and competition compensation, इसके अंदर क्या कह रहा है कि जब एक बच्चा पैदा होता है तो इसमें बाज़ औक़ात बायोलॉजिकल डेफिशिएंसीज होती हैं। मसलन किसी की आंख नहीं है, किसी की समात कमज़ोर है, किसी का एक बाजू सही काम नहीं कर रहा, मतलब वो अपने बॉडी, तो फिर क्या होता है कि वो अपने बॉडी के दूसरे पार्ट को इस हद तक इस्तेमाल करता है कि जो इसमें डेफिशिएंसी है वो उसको पूरा कर सके। मसलन एक बच्चा है जिसकी आंख कमज़ोर है अगर, तो क्या होगा कि वो बच्चा जिसकी आंख कमज़ोर है वो उस टाइम अपने जो कान है, अपनी समात को इस हद तक तेज़ करेगा, अपनी समात को, कि वो उसको इतनी नॉर्मल आदमी से उसके कान की समात जो है ना, सुनने की सलाहियत उसमें बहुत ज़्यादा होगी। ये बात कर रहा है इसके अंदर। आगे फीलिंग ऑफ इंफीरियोरिटी जो है, इन्फेरियोरिटी, ये भी मेरे से सही अदा नहीं हो रहा लफ्ज़ व्यूअर्स, आपको जैसे लगता है ठीक पढ़ लीजिएगा। इन्फेरियोरिटी, फीलिंग्स ऑफ इन्फेरियोरिटी जो है, इसके अंदर वो क्या कह रहा है, हम सब अपनी ज़िंदगी का आगाज़ इसी फीलिंग्स के साथ करते हैं क्योंकि हम मुकम्मल तौर पर एडल्ट्स पर डिपेंडेंट होते हैं। मतलब इस तरह है कि इन्फीरियोरिटी जो कहते हैं इसको कहते हैं कमतर। बंदा अपने आप को कमतर समझता है और बंदा अपने आप को तब तक कमतर समझता रहता है जब तक वो दूसरों पे डिपेंडेंट होता है। जो बच्चा है ना छोटा, वो बाज़ औक़ात काम करने लगे डरता है कोई भी छोटा काम, क्योंकि उसे पता होता है वो ज़्यादातर जो है ना उसको उसके बड़े जो होते हैं ना वो लेकर चलते हैं, हर काम में वो Help करते हैं, मतलब वो उन पे डिपेंडेंट होता है, इसलिए वो खुद को कमतर समझ रहा होता है और वो खुद से वो काम नहीं कर पाता। ये चीज़ इसके अंदर बता रहे हैं। स्ट्राइविंग फॉर सुपीरियोरिटी में इसके अंदर क्या कह रहे हैं, हम लोग एक इंडिविजुअल मसलन ये कोशिश करता है कि एक अच्छी और मुकम्मल सोसाइटी को हासिल करे, मतलब कि सुपीरियर हो दूसरे लोगों से, ऐसे काम करे कि लोगों में जाना जाए, लोगों से बेहतर। नॉर्मल लोग जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हर इंडिविजुअल कोशिश करता है कि वो उनसे बढ़ के अपनी ज़िंदगी गुजारे। ये चीज़ बात कर रहा है इसके अंदर। रीडिंग करते हैं इसकी, society for superiority is individual superiority to strive for a superior और a perfect society. Style of life, इसके अंदर क्या बात करें, ये आखिरी टॉपिक है स्टाइल ऑफ लाइफ। इसके अंदर कह रहा है कि एक ऐसा तरीका जिसमें इंडिविजुअल एक मुकम्मल सोसाइटी यानी सुपीरियर सुपीरियरिटी को पाने के लिए इख्तियार करे, ऐसा तरीका, इसको कहते हैं स्टाइल ऑफ लाइफ। मतलब वो तरीका जिसके अंदर इंसान अपने आप को ग्रूम करे, बाकियों से बढ़कर बढ़ने की कोशिश करे, आगे निकलने की कोशिश करे, इसको लाइफ ऑफ स्टाइल कहते हैं। मसलन एक बंदा ज़्यादा पढ़कर सुपीरियर हो जाता है, एक ज़्यादा पैसे कमाकर सुपीरियर हो जाता है, एक लोगों की मदद करके सुपीरियर हो जाता है। तो ये व्यूअर्स था आपका आज का लेसन। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होगी। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।